इन दिनों उमकारिश्वर में पवित्र मान नरमदा नदी के तट पर शाध कर्म चल रहा है हजारों लोग अपने पित्रों के निमत यहां कर तरपन और शाध कर्म कर रहें शाध पक्ष में पित्रों के तरपन से उनकी आत्मा को शांते मिलती है जोत्रलेंग एवं पवित्र नर्मदा तटपर किये गए तरपन का अनंत गुना फल मिलता है ये बात पंडित रुकमागन शुकला ने चर्चा में कही प्रती वर्शानो सार इस वर्श भी उमकारिश्वर के समस्त लगभग अनेक घटो पर 16 शाद के अवसर पर पित्रों को मोक्ष की प्राप्ति के उद्देश को लेकर अनेक लोग शाद कर्म कर रहे हैं शाद कर्म से घर में सुक्षान्ती एवं सम्पृधी बनी रहती है तरपंड कर्म कर रहे है पंडित जैप्रकाश पुरोहित ने कहा कि हम बड़े भाग्यशाली है जो नर्मदा के तडपर पित्रों को मोक्ष के लिए 16 शाद के अवसर पर तरपंड करने का अवसर मिलता है धार्मिक स्थानों पर तरपंड करने से नाना परिवार, मामा परिवार एवं अन्य पुर्वजो के नाम से भी पुण्य दाइनी मा नर्मदा में तरपंड करने से उन्हें भी आत्मा को शांती मिल रही है दोपर न्यूस के लिए उंकारिश्वर से ललीद दुबे के रिपोर्ट उनको शांती के लिए उनको भगवान के स्री चर्णों में स्थान देने के लिए उनको जल दिया जाता है और तिर्थ में देने का एक विसेष्ट महत होता है जिसमें नर्मदा को सरसेष्ट माना गया है